आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Conversion of milk to curd improves its nutritional value by increasing the amount of जब हम milk से curd बनाते हैं, milk से कन्वर्ट करते हैं उसको curd में, तो जब ये बनता है तो ऐसी कौन सा न्यूट्रिशन है इन चारों में से जो इंक्रीज हो जाता है? विटामिन डी इंक्रीज हो जाता है, vitamin E, vitamin B twelve या फिर विटामिन ए। तो ये जो milk से curd बनता है कैसे बनता है? बनता है with the help of bacteria. इस बैक्टीरिया का नाम क्या है? इस बैक्टीरिया का नाम है लैक्टोबैसिलस। लैक्टोबैसिलस जो होता है ये कैसा बैक्टीरिया है जो प्रोड्यूस करता है लैक्टिक एसिड, तभी इसका नाम पड़ा है लैक्टोबैसिलस। और ये हो ये जो बैक्टीरिया होता है ये पाया जाता है हमारे गट्स में भी पाया जाता है, ह्यूमन गट्स में भी प्रेजेंट होता है ये, जो जो हमारी गट होती है इंटेस्टाइनल गट, उसमें भी प्रेजेंट होता है ये बैक्टीरिया। इसको गुड बैक्टीरिया भी बोलते हैं, गुड बैक्टीरिया भी बोलते हैं, न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ा देता है ये। इसमें क्या हो रहा है, जो milk हो रहा है, जब milk से curd में चेंज हो रहा है तो इसमें लैक्टिक एसिड बन रहा है। लैक्टिक एसिड बनने की वजह से ये एक कैसा चेंज हो गया, ये होता है केमिकल चेंज, केमिकल चेंज हो जाता है। milk का जो केमिकल है वो चेंज हो गया। केमिकल चेंज होने की वजह से कैसा प्रोसेस होता है, ये इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है, इरिवर्सिबल प्रोसेस होता है ये। और इसमें कौन सा ऐसा विटामिन है जिसकी जो वैल्यू है, जो न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ जाती है, ऐसा कौन सा विटामिन है जो बढ़ जाता है अमाउंट में, वो है option number three vitamin B twelve, जो कि हमारा राइट आंसर है। जब कन्वर्जन होता है milk का curd में तो विटामिन डी प्रोड्यूस नहीं होता, ई प्रोड्यूस नहीं होता, ए प्रोड्यूस नहीं होता। लैक्टोबैसिलस जो है विटामिन बी ट्वेल्व भी प्रोड्यूस करने में हेल्प करता है, इसलिए इसकी जो क्वांटिटी है वो curd में बढ़ जाती है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।